तो हम लोग पढ़ रहे थे क्या लेट मैगमेटिक डिपोजिट के बारे में तो इसमें हम लोगों ने देख लिया था क्या इससे पहले इम्मिसीबल लिक्विट सेग्रिगेशन डिपोजिट के बारे में अब हम लोग देखते हैं इम्मिसीबल लिक्विट इंजेक्शन के ब कि ठीक है तो इंजेक्शन डिपोजिट क्या होता है कैसे निरमothy होता है कब निरमिध होता है वह देखोज से हम लोगों नी से-पहले देखा कि जब जो मैगमा रहता है वह particular एक temperature में तो क्या रहता है घुला हुआ रहता है मतलब सभी चीज mixable रहता है लेकिन एक particular temperature के बाद हमारा जो sulphide हो गया silicate हो गया oxide form यह सब क्या हो जाते है separate होने का भी nature रखते है ठीक है तो हमारा कभी-कभी क्या होता है कि जब हमारा immisible जब liquid बन जाते हैं जैसे कि हम लोगा silicate जो phase है melt अलग हो गया और sulphide जो melt है वो अलग हो गया ठीक तो जब यह दो phase अलग हो जाते हैं तो अब जब यह दो phase अलग हो गया तो अब अलग होने के बाद जब इसमें कुछ भी disturbance होता है कुछ भी जैसे कि अब इसमें थोड़ा सा भी disturbance मतलब कि कुछ भी प्राकृतिक कारण से हम लोगों का कुछ earthquake का effect आया या तो फिर कुछ अलग कुछ भी effect पड़ा तब यह जो immisible liquid है तो यह क्या हो जाते हैं अपने आस पास के जो भी shell रहते हैं तब उसमें जो भी दरारे रहती है या जो fractures रहते हैं या थिक निच्षेब का निर्माड कर लेते हैं जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं immisible liquid injection निच्षेब बोलते हैं थिक तो इसको डाइग्राम में समझने का कोशिस करते हैं ठीक तो यहाँ पर हम लोग बोल देते हैं कि यह हम लोगों का एक आस पास का जो rock है वो है ठीक है और यहाँ पर हम लोगों का जो magma है वो दो फेज में बढ़ गया है यह उपर यह का हम लोगो का सल्फाइड है या तो सिल्गेट बोल सकते हम लोग और यहाला जो है सल्फाइड है अस लिकेट में अ और यह हो गया हम लोगा क्या सल्फाइड मेन है ranges तो अब यहाँ क्या होता है liquid immiscibility के कारण में तो यह अलग होगा में एक ही मैंकमा से ठिक अब यहां क्या होता है अचानक से जैसे ही यहां पर कुछ होता है क्या disturbance यहां क्या होता है अचानक से किसी कारण से disturbance होता है तो disturbance के कारण में disturbance के कारण क्या होगा यहाँ पर अब हो सकता है shaking effect पड़े या कुछ भी effect पड़े तो disturbance के कारण में यहाँ पर जो भी हमारे mineral रहते या तो फिर जो melt रहता है यह melt क्या हो जाता है अपने आस पास के जो shell रहते हैं उसमें क्या कर जाता है हो जाता है मानके चरिए ठीक है तो यह क्या कर लेगा बाद में झ्धनडा हो करके इसक का निशेप कर लेगा है और रिपोजुट बना लेगा क्यों क्योंकि यह जो हम लोग का मेल्ट है इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या है प्लेटीनम है हो सकता है गोल्ड हो सकता है सिल्वर हो सकता है ठीक है तो इस प्रकार से हम लोगों का एक आयस्क का निर्माण हो गया आयस्क निछेप का निर्माण हो गया ठीक तो इस प्रिजी से बनता है हम लोगा क्या Immisible Liquid Injection Deposit में हम लोगों का IS कों का निर्माण होता है ठीक है तो यहां Immisible Liquid Injection Deposit में आप लोगों को सीड़ी सीदे बताना है कि Immisible Liquid Injection Deposit में जो हमारा मैगमा एक particular temperature में क्या रहता है जैसे ही इसका temperature down होता है तो वो unmixable हो जाता है तो यह दो phase में जो या दो से अलग phase में क्या हो जाएंगे अलग हो जाएंगे जैसे कि प्रदर्सित चितर में silicate melt अलग हो गया है और sulfide melt अलग हो गया है तो अब यहां पर किसी कारण से यहां पर क्या होता है disturbance होता है या तो फिर यहां पर क्या होता है vigilant उत्पन होता है तो जिसके कारण से जो हमारा melt है जैसे कि यहां लोग sulfide melt को अंदर भेजे हैं तो यह जो sulfide melt है या तो फिर यहां पर जो भी melt है रहता है वो अपने आजपास के जो cell रहते है तो वहाँ पर क्या हो जाता है, इंजेक्ट हो जाता है, वहाँ पर क्या हो जाता है, अन्ता छेपित हो जाता है, इस कारण से वहाँ पर वो क्या हो जाता है, एसक का बाद में ठंडा होकर के निछेप बना लेता है, तो इस वीदी से जो भी एसक का भंडार होगा, या तो फिर और deposit के निर्मान होगा इसको कहा जाएगा क्या immisible liquid injection deposit कहा जाएगा ठीक है कितना हो गया immisible liquid deposit के बारे में ठीक तो यह हो गया आप लोगों की क्या जो हम लोग का क्या पढ़ रहे थे magnetic concentration deposit जो पढ़े थे यहाँ आप लोगों का खतम होता है इतना बताना है आप लोगों को किसके बारे में magnetic concentration deposit के बारे में समय अच्छे से बताना है early magnetic deposit के बारे में उसके बाद बताना है late magnetic deposit के बारे में तो जो early magnetic deposit में जितने आप लोगों के निर्मान हुए थे वो अलग बताना है और उसके बाद में जो Late Magnetic Deposit में जो Immisible Liquid Injection Immisible Liquid Segregation Residual Liquid Injection Segregation यह सभी के बारे में आप लोगों को क्या करना है बताना है ठीक है इतना होगे आप लोगों का Magmatic Concentration Deposit के बारे में ठीक अब next पढ़ेंगे हम लोग क्या Pegmetatic Deposit के बारे में